कि हिंदी सिनमा की एक अदाकारा जेनियो आई थी, कुछ नहीं बोली, नारा नहीं लगाई, मोधी जी का नाम नहीं लिया, मोटा भाई का भी नाम नहीं लिया, उनका बेटा जैसाह की भी चर्चा नहीं हुई, बिसी सी आई का सेकरेटरी वो क्यूं बन गया, इस पे भी वो स ये कहना शुरू किया, कि हम इंका फिल्म नहीं देखेंगे, तो मेरे मन में एक सवाल आया, कि भाई हो किसी का नाम ही नहीं लिया, किसी विचारधारा का नाम नहीं लिया, किसी के खिलाफ नारा नहीं लगाया, तो फिल्म क्यूं नहीं देखेंगे, मतलब ये मानते हैं, ज उन्होंने ही जे इन्यू में हिंसा की फिर हमारे काविल वाइस चांसलर अचानक से मीडिया के सामने अवतरित हुए सत्तर दिन से आंदोलन चल रहा था वो कहा थे वो सकता है अच्छे दिन के साथ सो रहे होंगे उनका एड्रेस नहीं मिल रहा था फिर वो आए और मीडिया को कहा कि जो ग्रेट प्रस्नालिटीज घायलों से आके मिल रहे हैं उनको उनसे भी मिलना चाहिए जिनकी पढ़ाई लिखाई बाधित है इसको कहते हैं कि अपना काम नहीं कर पा रहे हैं अपना कार महीं खड़ीद कर पा रहे हैं तो परोसी जब कार खड़ीद के लाया है तो कह रहे हैं कि इसका रांग अच्छा नहीं है कोई उसको याद दिलाईए कि साहब ये आपका काम है कि इन्वर्स्टी में पढ़ाई लिखाई क्यों नहीं हो रही है तो ये आप जाकर के बिद्यार्थियों से बात करेंगे आप जाकर के अपने सिक्षकों से बात करेंगे आप अपने कर्मचारियों से जाकर के बात करेंगे दिपिका पादुकों जी इन्वर्स्टी वाइस चैंसलर नहीं है मेरा प्रश्ण ये है कि आपके घर में कोई खायल हो जाए और जो head of family है परिवार का मुखिया है वो उससे मिलेगा कि नहीं मिलेगा वाइस चैंसलर बोले हैं कि कोई भी आके हमसे मिल सकता है हमारा दरवाजा खुला रहता है ऐसा तो अमित साह भी बोले है कि रात को तीन बजे भी मेरे घर में आ सकते हो बोलिए ये निमंत्रन है कि धंकी क्या है ये वाइस चांसल्र कह रहे हैं कि कोई भी आके हम से मिल सकता है आपकें परिवार का मुखिया अगर कहे कौई एक्सिडंट घर में हो गया हो कि टूटा हुआ टांग ले करके कोई हुआ करके हम से मिल सकता है यह कितनी अजीब बात है इसके बारे में सोचिए वाइस चंसलर जो घायल स्टूडेंट हैं उससे मिलने के लिए नहीं गए उसी से मिल लेते हैं सेल्फीबीट टूटे हुए आपका कुली कहते हैं कि स्टूडेंट का और्गनाईजेशन है स्टूडेंट का और्गनाईजेशन के बीच में आपस में जड़ाप हो गया तो भाई टीचर का सर क्यों फोर दिये टीचर कौन सा स्टूडेंट का और्गनाईजेशन का मिंबर हैं इसको समझने का ज़िरूरत है कि ये बहस क्यों खड़ा की गई है ये बहस इसलिए खड़ा किया गया है ताकि आप क्रोनोलोजी समझते रहें और ये अपना क्रिम्नोलोजी चलाते रहें ये अपराध है और इस देश के ग्रीम मंत्री के उपर तरिपार होने का आरोप नहीं है वो तरिपार थे उनको गुजराच से बाहर कर दिया गया था सुननीचे दिल्ली पुलिस के हमारे प्रिये आईपियस हों आप जो है एक तरिपार का घुलामी करना प्रन करतीजी आप आईपियस हैं हमने से बहुत सारा स्टूडेंट आईपियस बनना चाहता है आप लोग ऐसा कीज़ेगा ती क्या है और वो जो देश के अंदर बहस खड़ा कर रहे हैं उस बहस पर आप सवाल खड़ा कर दीजिए तो इंडी नस्नल बोलने लगते हैं इपिका पादुकोन जब मोदी जी का केंपेंड कर रही थी तो देश भक्त थी जेन्यू में आ गई तो देश द्रोही हो गई यह कितनी अजीब बात है इस देश का नौजवान का सपना आप उससे चीन रहे हैं उसके परने लिखने का अधिकार आप उससे चीन रहे हैं इस देश में गरीब लोग अपनी पढ़ाई नहीं कर सकें आप उसके उपर हमला कर रहे हैं आप सीधे तोर पर यह साजिस कर रहे है कि अगर जे इन्यू जैसे संस्थान बंद नहीं होंगे तो जे इन्यू इन्वस्टी ओफ एमिनेंस कैसे बनेगा सोच के देखिए जे इन्यू अगर रहेगा जे एर सो रुपय में पीएसडी कराएगा बसंत कुंज में जाउठ दिल्ली में पहारों के बीच में पेड़ों के बीच में तो हमको माथा में कुटा काटा है कि हम जीयो इन्वस्टी में पढ़ने के लिए जाएगे यह क्यों है यह इसलिए है कि जब तक बीएसएनल बाई साहब नहीं लगेगा नहीं बनेगा तो जीयो धन्धनाधन कैसे होगा आप लोग भी धन्धन कर रहे हैं न यहां मैं जराग गांधी को ले आता हम गांधी चर्का क्यों काटे थे क्या लगता है आपको उसमाइं एकॉनमी के लड़ाई नहीं थे चर्खा क्यों काते थे ताकि मैंचेस्टर के कपरे को नहीं पहनेंगे भारत के लोग अगर आपको लगता है कि JNU को बचाने की लड़ाई सिर्फ JNU को बचाने की लड़ाई है ऐसा नहीं है JNU को बचाने की लड़ाई इस देश में PSNL को बचाने की लड़ाई है रेलवे को बचाने की लड़ाई है एर इंडिया को बचाने की लड़ाई है फत्रकारिता को बचाने की लड़ाई है नागली कधिकारों को बचाने की लड़ाई है संबिधान और टेस को बचाने की लड़ाई है के बात हम तमाम लोगों को समझना चाहेंगे और खुश्रा मत होईए आप भक्त भक्त बोल करके उसकी भावनाओं को हट मत कीजिए आप ही सोचिए आपको अगर किसी से मुहबत होगी उसके बारे में खड़ाब बात बोलेगा तो बुरा लगेगा नहीं तो आप उसकी भावनाओं को हट मत कीजिए सिर्फ उससे यह पोचिए दोस्त आओ चाय पीते हैं जो थोड़ा हम भी चाय पर चर्चा करने हैं यह बताओ एक ही तो दिल है तुम्हारे पास मोधी जीत लिये हैं कोई जिकत नहीं है दिल तुम उनको दे दिये दिल दे चुके स अनम दिमाद तो है एक दिमाद है न आपके पास अब सोचके देखिए दिल्ली का चुडाओ हो रहा है कोरोडों लोग यहां पे रहते हैं दिल्ली की अपनी समस्याएं हैं दिल्ली में लोगों के फेफरे खड़ा हो रहे हैं एद्वाजरी जारी होता है कि सुबर तहलने के यह नहीं निकल जबकि कहा जाता है कि सुबह टहले से लोग स्वस्त रहते हैं दिल्ली में ऐस्वस्त हो जाते हैं यह दिल्ली की समस्या है एलकेजी में यूकेजी में एड्मिशन कराने के लिए माबाप को तब से भी चिंता होने लगती है जब वो वी आर प्रेगनेंट हो जाते हैं यह सच है कि इंटर्वियू की तैयारी करते हैं बच्चों से पहले माबाप केल केजी युकेजी में एडमीशन कैसे होगा लोगों के पास पार्किंग की समस्या है कार खड़ीतना चाहते हैं लेकिन लगाने की जगे नहीं है जहां पे दोस्त ऐसे महलों में रहें जहां कार ले जाने में दिक्कत हो तो दोस्ती जूट जाती है लोग जो है वह इसी जगह पे गेट टुगेटर करना पसंद करते हैं जहां पार्किंग हो सके दिल्ली के लोग साब हवा, साब पानी, अच्छी सिक्षा, भिजली, सुरक्षा ये मांग रहे हैं ये कह रहे हैं कि नहीं हमारे पास तो कोई मुद्दा है नहीं इसलिए हम JNU के नाम पे चुनाव लड़ेंगे बताइए एक इन्वस्टी दिल्ली के एक कोने में पर लिख रहा है कुछ बोल रहा है और आप इतने एस्पेसल नहीं है साहिब कि आप आए हैं तभी बोलना शुरू किया है अरे हम ऐसे नहीं हैं हम कोई न्यू चैनल चलाते हैं क्या कि पैसा लेकर के बोलेंगे अरे इस्टेश के नागरिक है जो सही लगता है सही बोलते है जो गलत लगता है गलत बोलते है आप से कोई व्यक्तिकर दुश्मनी है क्या कोई व्यक्तिकर दुश्मनी नहीं है और आपके भीतर इस देश की जनता के भीतर जिस तरीके से JNU के खिलाफ नफरत भरा जा रहा है आपको सिर्फ बलड प्रेसर का बिमारी होगा आपकी कोई समस्या का समधान नहीं होने जा रहा है जितना गाली देना है आप दे लिजिए जितना anti-national कहना है कह लिजिए इससे आपके बच्चों को नौकरी नहीं मिलेगी इससे आपको सुरक्षा नहीं मिलेगी इससे आपको इस देश में वहतर पुनियादी शिवधाय नहीं मिलेगी इसले जैनियो में उलचे रहते हैं हम भी समझते हैं आपका खुननस हमको समझ में आता है एडमिशन होना इतना आसान बात थोरी है एक पत्रकार आ करके बोले कि सरकार कह रही है कि जेएनियों में राजनीती क्यों होती है जेएनियों में लोग राजनीती पढ़ते हैं पॉलिटिकल साइंस डिपार्टमेंट है वहाँ पे और और तो और मोदीघी भी इंटन पॉलिटिकल साइंस पढ़े हैं डिगरी नहीं है उनके पास है कि नहीं हम नहीं जानते हैं हम पढ़ते हैं देख भी लिजिये हमारा अप लोग वहाँ जो है 35-35 साल PhD करते हैं गजा बात करते हो यार 35 साल में हम PhD कर लिए तो अपराध कर दिये अब मोधी जी MA किये वी डिग्री नहीं दिखा रहे हैं तो बजावताली यह फेसी बात है किन चीजों पर बहस कर रहे हो कि जे नियू में पार्टी होता है दिक्कत है पार्टी नहीं होना चाहिए तो आप क्यों बड़े पार्टी करते हैं तो आपको क्या लगता है कि जे नियू में लोग पैदा होकर के नहीं आया है जेनियों में तो लोग पैदा होकर के आया है ना उनका भी कोई बड़े होगा ना अरे कम से कम इस जनरेशन का तो होगा ही जो इस्ट्राग्राम चला रहा है एक दिन अम्मा को हम पूछे अम्मा तुम कम पैदा हुई तो बोली बारिस का मोसम था भैंस को दो बच्चे हुए जुचे भांस को जाके कैसे पुछें बता तुम ये जैनरेशन है ये पाटी करेगा करेगा ृष्य mais किसे बात से है एक बात पता दिजिए खकाभाई इस बात से दिककत है जीनियूं Yakor kosin a boy कि चीज़ बता जस्ट बीन के पास बाइट रहा हैं तो इसे दो इसे बाइट आपके इसे आपकोंडोम गिन रहे हैं सब्सक्राइब का बुतल किन रहे हैं अरे भाई हमारे सिग्रेट पीने से दिल्ली की हवा नहीं खड़ाब होती है जो पीता है फोटो लगा हुआ है उस पे कि अगर आप पर नहीं सकते हैं तो फोटो देख लिजिए वो अपना फेफडा खड़ाब कर रहा है अगर इस्टू स्टूडेंट की बड़ी चिंता हो रही है इस्टूडेंट के नाम पर राजनीती हो रही है उल्लू समझते हैं अपने जैसा हमारे नाम पर कोई राजनीती कर लेगा हमको बुती नहीं है हम सोच नहीं सकते हैं हम नहीं पढ़े हैं देश काई किहास हमको राजनीती नहीं प बिल्कुल सीधी सी बात है जेन्यू कहता है इस देश में जन्ता की चुनी हुई सरकार है जन्ता ने उसको चुना है जन्ता टैक्स का पैशा देती है सरकार जो सरकारी संसद में बैठती है सरकारी कार पे घूमती है सरकारी हवाई जहाद पे जो उरती है जो सरकारी यात्राओं पे अपने प्राइवेट दोस्तों को बिजनस दिलवाती है उस सरकार की ये जिम्मेवारी है कि वो सरकारी सिक्षन संस्थानों को चलाए उसकी जिम्मेवारी है कि वो सरकारी रेलवे को बचाए उसकी जिम्मेवारी है कि वो एर इंडिया को बचाए उसकी जिम्मेवारी है कि बीए सेनल को नहीं बेचा जाए मंत्री बनेंगे सरकारी, कार चाहिए सरकारी फोटो खिचा जाएगा सरकारी कैमरे में रहेंगे सरकारी घर में लेकिन सरकारी उनिवस्टी नहीं चाहिए वहाँ जीओ उनिवस्टीो भेमिनल यह भेमानी है यह राश्च्रवार के नाम पर एक राश्च्रवारी सरकार टेश की राश्ट्रे संपथ्टी को बेच रही है और आपको जेनियू के परी हुई है आप इस बात की चिंता में कि जेनियू में नारा लगा कि नहीं लगा आपकी चिंता नारा नहीं है अगर आपको चिंता होता नारे का और देश का तो पिछले 5 साल में आप समझ गए होते कि जेनियू कि इस बात के लिए लग रहा है एक प और यहां मंत्री जी के दफ्तर के बाहर दिन दहारे बिना नकाब के इतने लोगों के सामने सुईकार करता हूँ कि हूँ देश का नहीं करागे टुकरा आपका टुकरा करेंगे भागता करेंगे यह इसको हमारा इक्वाल या वयान समझे आप कि देश को तोरने की आपकी साजिस देश को नफुरत के आग में जलाने की आपकी साजिस पैमानी के आधार पर आपकी राज करने की साजिस को नाकाम करेंगे और आपको क्या लगता है कि आप कभी रिजर्वेशन को गाली दे करके कभी पॉब्लिक फंडेट इनवस्टी को गाली दे करके कभी मैरिट का तर्क ला करके हमारी लडाई को गुम्रा कर देंगे आईए भेजिये जिसको भेजिना है जोन साब का सबसे स्योग संतान है उसको भेजिये देश करने के लिए हम देश करेंगे आपसे हम आपको बताइए कि मैरिट क्या होता है मैरिट यह होता है कि इस देश के करीब से करीब इनसान के बच्चे पिछ़्ए से पिछ्डए इलाकिये के बच्चे काला हंडी से आते हैं भाई साब जहा आज तक बिजली नहीं पहुँची है जहां बिजली नहीं पहुंची है वहां के बच्चे अपनी मात्री भाषा तो जानते ही है बांगला, उरिया, भोजपूरी, मैथली मलियालम, कन्नर, तमील, तेलगू अशमिस ये सब भाषा तो जानते ही है आपकी फर्लाटेदार अंग्रेजी भी सीख करके इंटरेंस देते हैं पास करके नौपरी लेकर और मेरिट की बाद करते ही क्या मेरिट है आपके लला का क्या साथा क्या मेरिट है क्या मेरिट है सिर्फ इस बात को छोड़ दिया जाए कि उनकी सकल हूब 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 हम इस साह से मिलती है उस आदमी का क्या मेरिट है उसको कैसे इस देश में विसिसिया का सेकरेटरी बना दिया गया है पुछेंगे कोई सवाल कोई ठोकेगा ताल पताएगा कि नेसन वान्स तू नो हम चैलेंज करते हैं करेंगे सवाल जेन्यू से आपको चिड़ इसलिए है कि जेन्यू सिर्फ जवाब देना नहीं सिखाता है जेन्यू सवाल पुछना सिखाता है और वो रवायत वो रवायत हमारे भीतर है और आपको यह लगता है पुलिस से हमारी कोई लराई नहीं है क्योंकि हम लोग हमेशा यह नारा लगाए हैं यह अंदर की बात है पूलिस हमारे साथ है जेन्यू जब बचे जहां तो आपका बच्चा भी पढ़ेगा कोशिश करके दीजिए देखें आपको बच्चे को पढ़ाने में क्या तकलीफ होती है और मेरी मा तो सरकारी नौकरी नहीं है तीन हजार कमाती है पताईए जेन्यू था इतना पढ़ा के सिखा दिया है न कि जो आप पे हुकम चलाता है न उसको हम आँख दिखाते हैं देखों की बचाने के लडाई आपके हपर अफिकार की लडाई है आपके बच्चों के पढ़ने की लडाई है इस देश में गरीब से गरीब इनसान यह सोच सके कि हम पीएचडी करेंगे हम भी अंग्रे जी बोलेंगे हम भी जीव टेड़ी करके प्रिटिन्स और अमेरिकन दोनों अक्सेंट में अंग्रे जी बोलेंगे यह आत्म विश्वाफ देता है यह इन्वस्टी यह इन्वस्टी धड़ाती नहीं है यह इन्वस्टी यह नहीं देखता है कि आपके बठुए में पैसा कितना है यह इन्वस्टी यह नहीं देखती है कि आप जूता किस ब्रांड का पहन करके आये हैं यह इंवर्स्टी आपकी ठूटी फूटी अंग्रेजी के चलते आपको बेज़त नहीं करती है, यह इंवर्स्टी आपको सिखाती है, आपके साथ बेज़ती है, आपके भीतर आत्म विश्वास पैदा करती है, इस इंवर्स्टी का गेट किसी को ड़ाता नहीं है, क्योंकि य परसेंट छूट की सेल वाला दुकान नहीं है अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप मॉल के सीसे वाले गेट के भीतर घुशने का हिम्मत नहीं करेंगे आपको डर लगेगा आप कपरे का क्वालिटी चेक करने से पहले उसका टैग देखते हैं कि दाम क्या है देखते हैं देखते हैं यह इन्वस्टी नहीं ड़ाती है अरे क्या फरक पड़ता है कि किसकी मां कहां कमाती है और कितना कमाती है इन्वस्टी ने कहा है कि हमारे बच्चे हैं अगर हमारे मांदंड को यह पूरा करते हैं अगर यह इंट्रेंस पास करके आए हैं तो हम इनको पढ़ाए पर इखी बात की चंटा रहती थी थी दिणा कि किसी तरा सा इंसक्रेंट्रणस पर लिए खराअग में नहीं मिला है जैसा की तरह हमको खराइट्राएग मात्री वहासा में स्कुलिंग करने के बाब जूद अंग्रेजी परगर के अंग्रेजी सीख करके अंग्रेजी में एक्जाम दे करके JNU में एडमिशन लेते हैं आप भीग नहीं और JNU सिर्फ आज की पीड़ी के लिए नहीं लगता है अगर आज की पीड़ी के लिए लग रहा होता तो आज JNU के सारे पुराने प्रेसिडेंट यहां खरे नहीं होते बक्तिलाल फ्हरवा का नाम कितने गौर्व से लिया जाता है देखिये कि वो पुराने प्रेसिडेंट आज यहां खरे हैं आप लोगों के साथ यह JNU के रवाय कि हम सिर्फ अपने लिए नहीं जीना सीखने है दूसरे का भी जीने का अधिकार है इस बात के लिए भी खड़े होते हैं JNU के स्टूडेंट जो आज JNU में पढ़ना है एक पत्रकार हमको बार बार कह रहा था कि जो दे सकते हैं उनको देने में क्या दिक्कत है अरे जो तुमको दे सकते हैं उनसे तो तुम ले ही रहे हो तुम ये तो बताओ कि जो नहीं दे सकते हैं उनके लिए तुम्हारे पास क्या योजना है JNU में जो आज पढ़ते हैं उनको फेलोसिप मिलता है उनको जयारफ मिलता है वो फीस दे सकते हैं वो सिर्फ अपनी फिस के लिए नहीं लड़ रहे हैं, वो इस बात के लिए लड़ रहे हैं, कि आज अगर हम नहीं लड़ेंगे, तो कल को फिर से कोई आंगनवारी का बेटा, कोई चूरी बेचने वाला का बेटा, कोई कोई तब की बेचने वाली की बेटी इनवस्ती में नह चाहे हमारा रंग कुछ भी हो, चाहे हमारी जाती कुछ भी हो, चाहे हमारी नाग कैसी भी हो, हमारी बोली कैसी भी हो, हम सब इस देश के नागरिक हैं, और जब हम इस देश के नागरिक हैं, तो इस देश का संबिधान सभी नागरिकों को पढ़ने का और सपने देखने का देना चाहते हैं नहीं मरने देंगे आपको भरम है कि पुलिस से पिटवा देंगे फर्जी मुकदमा करवा देंगे अपने मीडिया चेनल को बोल बोल करके टुकरा टुकरा का गैंग बोलेंगे एंटी नेशनल बोलेंगे दरका ऐसा माहौल पैदा खड़ा करेंगे कि कोई आ आप आँख में काजल डाल करके देखते रहिए कि पूरा देश हमारे साथ खड़ा हो जाएगा आप अकेले रहे जाएगे क्योंकि हमने ये तै किया है कि एक लब कांग उठा तो आपने काट लिया आज का एक लब अपना सर फुडवा लेगा अपना सर कटवा लेगा लेकि क्रिमनोलोजी समझें क्रिमनोलोजी नहीं है कि पहले एक देश की उन्वेस्टी को जिस नहीं इस देश को क्या नहीं दिया है भारी बेशरम लोग हैं तुद्टू को मन्त्री बनाए हुए है और इस्तेमाल क्या करते हैं हमारे दोनों पुराने इलूमनाई का जैसे भाजपा जब चुनाव हार जाएगी न तो बाइट देने के लिए साहनवाज हुसेन को भेज़ देगी अब भाजपा जब जीट जाएगी तब पात्रा आएंगे मोधी जी की किपा सुनाने को अभी ज और 2014 से पहले तुगरा तुगरा सरकार भी नहीं था और यह साजिस क्रिनोलोजी आप समझे कि अगर किसी महिला का जमीन कपजा करना हो उसकी पती की मौत हो गई है तो उस विद्वा को बद्चलन साबित करना बहुत ज़रूरी है पहले उसको डायन बताया जाएगा उसके जूते की माला पहना करके, उसको गाउं में घुमाया जाएगा फिर गाउं के दभंग जो है उसकी जमिन को कपजा गरनेंगे जेणियो के साथ खू बहू यही काम किया जा रहा है कि जेणियो पूरे देश में कोई ऐसा मुद्ध हो हर मुद्य पर यह इंवस्टी ख़़ा होती है पिछले अगर आप पांच साल का एकाउंट मांगिएगा तो हम बता देंगे हम सरकार नहीं है यह नहीं बता पाएंगे कि नोटबंदी के बाद कालाधन कहां गया हम बता देंगे कि 2014 में जब सरकार आई तो इस देश में क्या है कि फासीबाद आपके धर पे है फासीबाद और कुछ नहीं होता है फासीबाद यहीं होता है कि आप से आपका आधिकार छीना जाएगा और आपको लगेगा कि यह देशित में है फासीबाद और कुछ नहीं होता है कि एक भेड को दूसरे भेड के खिलाप खड़ा कर दि अभी बचेंगे नहीं कि हमको समझना परेगा कि दो भेड़ अगर लर रहे हैं तो कोई एक भेड़ी हारेगा ना दोस्त भेड़िया तो बैटके खाएगा ना ब्रेकपास्ट बिक्टास और कुछ नहीं होता है फासी बाद इसे पहले एक शब्द आया था उदारवाद कि कोका कोला के सामने सत्तू और लस्टी जायर करें हाई हावर यू मैं उदारवादी हो गई हूँ तुम भारत के बाजार में आजाओ लोग अब लस्टी और सत्तू नहीं पिएंगे अब जो है ठंडा मतलब कोका कोला होगा यहीं होता है ना उदारवाद कि भेड़ चल करके भेड़िये के पास जाए और कहें कि उदारवादी समय में मैं उदारवादी हो गई हो मुझे खा जाओ इस देश में इस नीती ने इस देश का बेड़ा गर्क किया है इतने इंवस्टीज खुले इतने कॉलेज खुले ट्रेन में अगर पूछ दिजे किसी विद्यार्थी स है कि क्या करते हो हर दूसरा तिस्रा कहएगा कि इंजीनियर हैं इतने ऑंजीनियर इस देश ने पैदा किये इतने एंब़िये घूम रहे हैं विया ओ ना बंदो गया है कि इंगीनियरिंग का डिग्री लेने के बात भी साथ ही नहीं हो रही है अलग समस्या है नोकड़ी का गारेंटी नहीं है हमारे डॉक के लिए जो टीचर लग रहे हैं उसे कभी पूछिए प्लान करते हैं घर लेने का लेकिन ये तो गारेंटी हो कि अगला छे महीना किये पढ़े लिखे किताब लिखे और जो हर छे महिने में उस टीचर इंचार्ज को देखते रहते हैं कि तुम ही माइबाब हो सहाब जो कड़वाना है करवालो ये ये उदारवाग में पैदा किया है कि लोगों के बुनियादी अधिकार उनसे एक-एच करके छीन लिए ग करते हैं इस रो भी तो सरकारी है जिस जेनियों को आप इतना बदनाम करते हैं हर साल बिष्ट इनवस्ति का पुरुष्कार ले लेता है यही गुना है कि आप सोचते हैं इसलिए आपके सर पे रॉड मारा गया है पास को उनके सर में गोली मारी गई थी किसलिए जोचते हैं और भगत सिंग ने कहा है इनसान को मार दोगे विचार को कैसे मारेगे और यह जो आपकी विचारधारा है इस विचारधारा से उनको डर लगता है इसलिए यह एसियन पेंट का दुकान खोल करके बैच गया हैं जिसको देखिए उसको जो है यह पेंटिंग करते रहते हैं ब्रस उठाते हैं, ये लाल रंग है, लाल रंग से रगे हुए सभी पतार्थ को आज से एंटी नेशनल कहा जाएगा, येस, कोई रंग की लडाई हो रही है, किसी रंग के लिए लड़ रहे हैं, भविस के लिए लड़ रहे हैं, दोस्त, कोई रंग की लडाई लड़ रहे है हमारे जेईनियू के टीचर को गरीमंतरी बनना है कि हम इस आगे खिलाब बोल रहे हैं पढ़ान मंतरी इनको बनना है अरे ये आरोप अगर मेरे उपर लगाएंगे तो ठीक हम चुनाव लड़ें तो हम तो लड़ी रहे हैं आप से हम तो लरेंगे हैं हर जगर लरेंगे हर बार चुनूती देते हैं कि जो करना है कड़ो तयार है जेलने के लिए जेल भी कोई बूरी जगर नहीं होती है जब समाज भी जैसा हो जाए तो जेल भी बुड़ा नहीं पा जाह हुआ आप खाने पीने पर पावंदी हो प्यार करने पर पावंदी हो बताइए इसक क्यों गया जाटके चलते बिया नहीं कर पाएं पर्की आप लोग भी सच्छिएगा आप भी जवान रहेंगे कभी इसको हुआ जाटके चलते बिया नहीं कर पाएं बताईए इससे जादा तकलीफ होगा हैं और कह रहा है कि नाम देख करके नाम देख करके टाइटिल देख करके क्या बुक कीजिए बताईए समाज को कैसा बनाना चाहते हैं समाज को आप ऐसा बनाना चाहते हैं कि एक ही समाज में रहने वाले लोग एक दूसरे से नफरत करना शुरू करते हैं यह नफरत के मांग है वो मांग यह है कि हमको पढ़ने का अधिकार मिलना चाहिए और जेनियू की लड़ाई इस बात की लड़ाई है कि इस देश में हर इंसान को पढ़ने का अधिकार है जिस तरह से आपने एक लप्र का मूठा मांग करके यह सोचा था कि वो धनुस नहीं चला पाएगा उसी तरीके से आप जेनियू जैसे संस्थान का फीस बढ़ा करके एक ऐसा फीस लाना चाहते हैं कि इस देश का गरीब इंसान पीएचीडी नहीं कर पाएगा तो हम आपको बता देते हैं साहब सिर्फ अपने परने के अधिकार के लिए नहीं जो संभिधान हमको परने का अ पारा क्यूं लग रहा है तो जो है अमिसा की तरह क्वेश्चन पहले ही लिख करके देकर इंटर्व्यू देते हैं अरे हाथ में माइक थाम लिए हैं जिंदगी में जो जो चीज बुरी लगेगी ना सबसे आजादी मंगें आपको दिक्कत है क्या गुनाह की है क्या अगर विद्यार्थी चीए के खिलाफ बोलते हैं यह उनका गुनाह है आप नहीं बोल रहे हैं तो आप गुनाह कर रहे हैं आप इतिहास के साथ खिलवार कर रहे हैं वो कहानी याद कर लिजिएगा बस कि जब जंगल में आग लगी तो बरे बरे जानबर देख रहे थे एक कोयल अपनी चोटी सी चोच में पानी की बूंदों को भर कर जंगल को बचाने का प्रयास कर रहे थी तो बरे जानबरों ने कहा कि तुम्हारी चोटी चोच से यह आग नहीं बुझेगी तो कोयल ने कहा कि नहीं बुझेगी मेरी चोच से ठीक है लेकिन बुझेगी जरूर आग क हमारा नाम आग लगाने वालों में और हमारा नाम बुझाने वालों में लिखा जो लोग JNU के साथ खर हो रहे हैं, हो सकता है, हो सकता है कि उनको अपने फैमिली के वार्टसेप ग्रूप में एंजिनेशनल बोला जाता हो, हो सकता है कि पिता जी को गुस्सा किसी और बात का पिता जी चाहते थे कि इंजिनियरिंग कर ले लड़का फुकों पर करके बोलाए कि पॉलिटिकल साइंस पढ़ेंगे हो सकता है कि पुराना प्यार और पुराना क्रस तो आपको इंटी नशनल बोलना शुरू कर दे लेकिन ये सब ओस की उस बूंद की तरह है जब गर्मी की तपिश होती है तो उस ओस का बूंद भाप हो करके उड़ जाता है यह इतिहास आज यहां जो आप सब लोग बैचे हु नहीं बता रहा हुं यहीं वो जगए है यही ए मैं चाटी है मंत्रीजी कोई और मंत्री जी को रोड पर आना पर था रोड पर यंद जब जानता रोड पर आती है न लो सुर्कार भी इस रिसी कमरों में कि आप विद्यारतियों का वजीपा उसकी चात्रविर्थि उसका ऐसकॉलरसी बंद नहीं करेंगे और बंद नहीं हुआ बोले जीते था ये नहीं जीते थे ये तो ये मत सोचिए कि आगे क्या होगा एक पतरकार ने पूछा कि आगे क्या होगा लेकिन एक बात आपको बता देते हैं जो नहीं होगा वो यह किस देश को हिंदू-मुसल्मान के नाम पर बठने नहीं दिया जाएगा इस देश में लोगों के जो पढ़ने का अधिकार है उसको छीनने नहीं दिया जाएगा इस देश में जो सरकारी संस्थान है तथा कथित राष्टवादी सरकार को राष्ट्य संपत्ति को बेचने नहीं दिया जाएगा इस देश में महजे कागच के चुकरे के आधार पे किसी से उसके भारतिय होने का परमान पत्र नहीं चीना जाएगा इस देश में किसी के जातिय पहचान के चलते उसके साथ छुआ छुद बरदास्त नहीं किया जाएगा इस देश में लड़का और लड़की का भेद करके ये लैंगिक भेद को स्विकार नहीं किया जाएगा ये बात मैं आपको बता देता हूँ कि ये जरूर होगा ये कुछ भी कर ले लेकिन जेनियू में बही हुई फीस लागू नहीं होगी और जेनियू को बरबाद करने का ठेता लिये हुए ये जो वाइस चांसलर है वो वाइस चांसलर नहीं रहेंगे नो मोर